शिक्षा निश्चित रूप से जीवन का सबसे महत्वपूर्ण अंग है, ऐसा मेरा मानना है। इसलिए व्यक्ति को जो है जन्म लेने के बाद, जन्म लेने के उपरांत कुछ न कुछ काम करना पड़ता है अपने जीवन को बनाए रखने के लिए, जीवन यापन के लिए कुछ करना पड़ता है। तो जब जीवन लेने के पश्चात कुछ काम करना ही पड़ता है तो निश्चित रूप से शिक्षा के क्षेत्र में अगर काम करने का अवसर मिलता है तो मैं समझता हूँ उससे बढ़कर व्यक्ति को और क्या आनंद और गर्व का अनुभव होना चाहिए। मैं समझता हूँ प्रोफेशनलों में सबसे अच्छा प्रोफेशन जो है एजुकेशन है। दूसरी ओर आप शिक्षा को देखिए ना, जो राष्ट्र का निर्माण, जो राष्ट्र का विकास जिस पुरुष और महिलाओं के द्वारा होती है, वो किस पुरुष और महिलाओं के द्वारा होती है? जो लोग शिक्षित होते हैं, है ना। और आप देखेंगे कि समाज में देखें या परिवार में देखें या किसी राष्ट्र की स्थिति को देखें, जो लोग शिक्षित होते हैं, शिक्षित परिवार सुखी परिवार होता है, शिक्षित व्यक्ति सबसे सुखी होता है। जो समाज शिक्षित होता है या जो राष्ट्र शिक्षित होती है वो जो है संपन्न होता है, सुख में होता है। जब हम फिर शिक्षा की बात करते हैं तो शिक्षा तो अगेन शिक्षा जो एक प्रकार से बहुत कॉम्प्लेक्स फेनोमेनन है। शिक्षा को हम कोई यूनिवर्सली एक प्रकार से एक्सेप्टेड डेफिनेशन के अंतर्गत नहीं रख सकते हैं। शिक्षा में डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है, है ना। जहाँ शिक्षा को हम देखते हैं कि आइडियलिज्म एक है, वहीं देखते हैं रियलिज्म एक है, उसको थोड़ा और बढ़ाएं तो नेचुरलिज्म या प्रैग्मेटिक टाइप का। शिक्षा के अनेक आयाम हैं, रूप हैं, किसी एक डेफिनेशन, किसी एक फ्रेम के अंतर्गत रख करके हम बहुत ज़्यादा शिक्षा को डिफाइन नहीं कर सकते हैं। लेकिन फिर भी जहाँ तक, यद्यपि मैं शिक्षा शास्त्री नहीं हूँ, ना ही मैं शिक्षाविद हूँ, मेरा शिक्षा के क्षेत्र में कोई बहुत अनुभव नहीं है। हाँ, इतना ज़रूर है कि मैं बुद्धिस्ट फिलोसॉफी पढ़ाता हूँ, एक मैं टीचर हूँ गत तीस पैंतीस वर्षों से, तो शिक्षा के प्रति मेरा लगाव ज़रूर है, लेकिन उसके बाह्य रूप है उसके बारे में मेरे को जानकारी नहीं है। जहाँ तक मैं देखता हूँ शिक्षा के संबंध में, हमारी जो प्राचीन शिक्षा थी, एंशिएंट जो एजुकेशन जो सिस्टम था एजुकेशन, वो जो है प्राय वेद काल में हो तो उत्तर वैदिक काल वगैरह में भी हो, तो ज़्यादातर जो आध्यात्म से रिलेटेड था, आदर्श है, आइडियलिज्म कह सकते हैं हम। हमारा शिक्षा पद्धति जो है एक प्रकार से आदर्श है। आध्यात्म के संदर्भ स्वर्ग नरक को लेकर के बातें होती थी, ईश्वर आत्मा परमात्मा को लेकर के बातें होती। हमारा प्राय जो है हमारा शिक्षा का जो संबंध है, शिक्षा का जो एक सिस्टम था वो जो है भारतीय प्राचीन वेद से लेकर के आप देखेंगे तो वो आध्यात्म परक है। उसी प्रकार अगर वेस्ट में भी देखें, ग्रीस वगैरह में भी देखें तो ग्रीस का भी मैं यही मानता हूँ, जैसे कि सोकराट शिक्षा के लिए कहता है विर्चू इज़ नॉलेज बोलता है, है कि नहीं, एक प्रकार से तो इसका भी आध्यात्म से ही संबंधित है ये, है ना। वहीं अरिस्टोटल कहता है education raises the human being from the animal instinct करके कहता है। वहीं प्लेटो क्या कहता है, truth, beauty and goodness as attribute of the God. उसी सत्य, शिवम और सुंदरम की प्राप्ति करना ही शिक्षा कहता है। एक प्रकार से ग्रीस का जो है शिक्षा का जो सिस्टम था प्राचीन काल में, वो भी आध्यात्म परक था, आध्यात्म से रिलेटेड था। तो आइडियलिज्म था। हमारा उद्देश्य, शिक्षा का उद्देश्य जो है एक प्रकार से क्या है, स्वर्ग की प्राप्ति करना हो या परम तत्व की प्राप्ति करना जो है हमारा शिक्षा का उद्देश्य रहा है। तो आगे चल करके जब हम देखते हैं सिक्सटीन सेवनटीन सेंचुरी में जब हम देखते हैं तो ये रियलिज्म जो है, है ना, ये शुरू होती है। यथार्थवादी जो शिक्षा पद्धति जो है सोलहवीं सताववीं शताब्दी से शुरू हो जाता है। वहाँ पर यथार्थवादियों का क्या है, जो वस्तु चक्षु के प्रत्यक्ष है, इंद्रियों के प्रत्यक्ष, सिर्फ उसी को वैलिड मानते हैं। उससे आगे उसको परोक्ष, परमात्मा की बातें, कर्म फल की बातें या आगे की बातें वो लोग नहीं करते। जो आंखों के सामने जो आपको अनुभव हो रही है वहीं तक तो उसका रहा। तो इसके चलते जो है सिक्सटीन से तब फिर आप देखते हैं कि जब से ये आपका एवोल्यूशन थ्योरी आ जाता है, है ना, डार्विन का एवोल्यूशन थ्योरी आ जाता है, तो उसके अनुसार क्या है, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट है। उसके लिए कोई जो है कहने का मतलब मानवीय मूल्यों से के संबंध में वो बात नहीं करता है, है ना। मत्स्य न्याय है, जिसके पास शक्ति है, है ना, वही सर्वश्रेष्ठ, ये ये उनका दृष्टिकोण है। क्योंकि उन लोगों ने एक प्रकार से चित्त को, मन को, आध्यात्म को जो है एक प्रकार से नेगेट किया है। यथार्थवादी सिद्धांत ही आध्यात्म के विरोध में, मठ के विरोध में, चर्च के विरोध में, है ना, धर्म के विरोध में खड़ा हुआ है। तो इसके चलते जो है उन लोगों का अपना सोच जो है सिर्फ क्या है, व्यक्ति क्या है, सिर्फ फिजिकल बायोलॉजिकल स्टफ है। Apart from that there is nothing such kind of consciousness या माइंड या ऐसा किसी प्रकार का अस्तित्व को वो नहीं मानती है। बस शरीर है, सिर्फ भौतिक है, है कि नहीं।
तो इसके लिए जो है खुश है, शांति के लिए आप किसी भी प्रकार का एक प्रकार के साधन है ना, छल कपट कुछ भी कर सकते हैं आपके शांति और सुख की प्राप्ति के लिए। वहाँ पर जो है साधन मीन्स कोई मतलब नहीं रखता है, सिर्फ आपको जीतना है, नेचर पर जीतना है, आपको आधिपत्य की प्राप्ति करना है, आपको जो है आकाश वायु जल सब पर जो है नियंत्रण करना उनका जो उद्देश्य है यथार्थवादी। इसके चलते जो है वो लोग ये सोचते जो ज़्यादा से ज़्यादा कंज्यूम करता है वो बड़ा है, वो सभ्य है, वो कुलीन है, जिसके पास ज़्यादा से ज़्यादा खर्च करेगा। तो ये मैं समझता हूँ जो आधुनिक शिक्षा का एक प्रकार से आधार जो है इसकी चलते, यद्यपि यथार्थवादियों ने भी है ना चंद्रमा पर अपना आधिपत्य, मंगल पर बहुत कुछ डेवलप किया है, इसकी आवश्यकता है, ऐसी बात नहीं कि मैं उसको नेगेट कर रहा हूँ, नहीं, यथार्थवादी होना चाहिए। लेकिन मेरा ये मानना है कि शिक्षा का नी-, शिक्षा नीति जो है तो आइडियलिज्म और रियलिज्म का समन्वय रूप होना चाहिए, तब जाके जो है जीवन की यात्रा जो है कहें या जीवन हमारा शांत में जेन्युइन सुख और शांति की प्राप्ति हो सकती है, ऐसा मेरा मानना है। क्योंकि बुद्धिज़्म की दृष्टि से अगर देखा जाए, पौधों की दृष्टि से यदि देखा जाए, तो जब हम व्यक्ति की बात करते हैं ना, पर्सन की बात करते हैं ना, व्यक्ति क्या है? व्यक्ति ना सिर्फ बायोलॉजिकल स्टफ्स है, फिजिकल मात्र है, बायोलॉजिकल पुण्य भौतिक पुण्य मात्र नहीं है, है कि नहीं, ना ही सिर्फ चित्त मात्र है, वो जो है पंच फाइव एग्रीगेट्स करके होता है, पंच सेकंड करके है, जिसमें रूप है, फॉर्म है, जिसमें फीलिंग्स है, जिसमें परसेप्शन है, जिसमें माइंड वोल्यूशन है, जिसमें कॉन्शियसनेस है, पांच है। पांच चीज़ों का समन्वय रूप जो है एक प्रकार से व्यक्ति है। व्यक्ति जो है, फिर सारांश में अगर कहें हम, व्यक्ति जो है जड़ और चेतन का बना हुआ है। व्यक्ति जो है क्या है, जड़ भी है और चेतन भी है। जड़ इसलिए है जो मैटर जो है, फिजिकल जो बॉडी है, ये जड़ है, ये मैटर है। जो फीलिंग्स है, जो सोच रहा है, परसेप्शन है, ये कोई, ये चेतना है, जड़ और चेतन है। तो जब हम सुख की बात करते हैं या जब हम दुख की बात करते हैं, तो सुख क्या है, इसको हमको आइडेंटिफाइड करना होगा। सुख क्या है? सुख दो प्रकार के सुख है, एक शारीरिक सुख है और एक मानसिक सुख है। वहीं जब हम दुख की बात करते हैं, एक शारीरिक पीड़ा है, शारीरिक कष्ट है, शारीरिक दुख है, वहीं फिर क्या है, मानसिक सुख भी है। तो सुख का अर्थ सिर्फ शारीरिक सुख मात्र नहीं है, मानसिक सुख भी है। जब मैं देखता हूँ शारीरिक सुख और मानसिक सुख के बारे में जब देखता हूँ, तो उसमें शारीरिक सुख की अपेक्षा जो है मानसिक सुख जो है ज़्यादा डोमिनेट करती है हमारे वास्तविक सुख और दुख में। मेरा ऐसा मा-, मानना है।